Rectangular Hyperbola. पहली चीज तो Rectangular Hyperbola कब होगा? X square upon a square minus y square upon b square equal to one के लिए Rectangular Hyperbola की बात करें तो क्या क्या होना चाहिए? ए बी के बराबर हो जाए, तो x square minus y square equal to a square, ये क्या हो जाएगा? Rectangular Hyperbola हो जाएगा। मतलब किसी भी Hyperbola को Rectangular Hyperbola बोलने के लिए अपने को क्या करना है, उसका सेंटर चेंज नहीं होगा। चेंज क्या होगा? इस Hyperbola में क्या किया हमने, length of transverse axis is equal to length of conjugate axis, बराबर कर दी, टू ए बराबर टू बी, ए बराबर बी हो गया। तो ये इक्वेशन होगी Rectangular Hyperbola की। दूसरी बात, इसेंट्रिसिटी कितनी हो जाएगी इसकी? One plus b square plus b square upon a square, b और ए बराबर है तो one plus one two e square two के बराबर हो गया, तो इसेंट्रिसिटी रूट टू होगी। Rectangular Hyperbola की equation x square minus y square equal to a square होती है, इसेंट्रिसिटी रूट टू होती है। ये जनरल Hyperbola है। हमारे काम में या इंपॉर्टेंट Hyperbola वो आता है, जैसे इस Hyperbola की बात करें तो ये दिखने में तो आपको इसी तरह का दिखेगा, दिखने में तो ये इसी तरह का दिखेगा, एक्स कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस हो गया और ये वाई एक्सिस हो गया, ये इसके एसिम्प्टोट्स हो गया ना। अब इसके लिए जो एसिम्प्टोट्स होंगे कितने एंगल पे होंगे? 45, और ये कितने पे होगा? 135 डिग्री पे होंगे। ठीक, तो देखो ये जो Hyperbola आपको दिख रहा है इसमें एक काम करें हम, एसिम्प्टोट्स को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 45 रोटेट कर दें हम, तो क्या होगा? ये एसिम्प्टोट्स यहाँ आ जाएगा, ये एसिम्प्टोट यहाँ पे आ जाएगा, तो एसिम्प्टोट्स तो एक्स और वाई एक्सिस बन जाएंगे, और ये जो यहाँ से बदल के कहाँ आ जाएगा? फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ जाएगा। तो इसमें हम क्या करें, इसमें एक चेंज करें कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको रोटेट कर दिया एसिम्प्टोट को, कितना? 45 डिग्री एंगल से, है ना, एसिम्प्टोट्स एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो डायग्राम कैसा बनेगा बताओ? ऐसा बनेगा।
ये एक्स एक्सिस होगा वैसे तो यदि मैं रोटेट करूँ तो, और ये क्या हो जाएगा, वाई एक्सिस हो जाएगा। मतलब इसी को मैंने रोटेट किया हो तो उसकी बात करें। अब इनको एक्स और वाई एक्सिस ना लेते हुए यदि मैं इसको एक्स और वाई एक्सिस ले लूँ, एसिम्प्टोट्स को ही हम एक्स और वाई एक्सिस ले लें यहाँ पे, तो फिर जो Hyperbola दिखेगा अपने को वो किस तरह का दिखेगा, उसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन अपने को लिखनी हो तो हम कर क्या रहे हैं यहाँ पे, एक काम तो ऐसे बोल सकते हैं कि रोटेशन ऑफ एक्सिस लगा रहे हैं यहाँ पे, rotation of axis in anti clockwise direction by 45 degree angle, है ना। तो उसमें क्या होता है, जैसे कि मान लो इस पे हमने कोई भी पॉइंट पी लिया एक्स कोमा वाई, तो एक्सिस ऑफ रोटेशन से पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट बदल जाएंगे क्या? किस तरह से बदलेंगे? एक्स जो नया कोऑर्डिनेट होगा उसको मैं एक्स वन ले लूँ एक बार के लिए, या एक्स, हाँ एक्स वन ले लेते हैं, तो क्या हो जाएगा एक्स कोस थीटा माइनस और वाई वन कितना हो जाएगा, ये नए वाले पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो गए रोटेशन के बाद। ठीक, हमारे पास जब x कोमा वाई पॉइंट था तो इस कर्व की इक्वेशन क्या है, x square minus y square equal to a square. तो हम यहाँ पे x और y की वैल्यू पुट कर सकते हैं या एक्स वन वाई वन की वैल्यू पुट करेंगे? X और y की वैल्यू पुट करेंगे हम यहाँ पे। हमने यहाँ वैल्यू किसकी निकाली, एक्स वन और वाई वन की वैल्यू, हम दोनों वैल्यू निकाल सकते हैं। तो वो टेबल याद रखनी है अपने को, x y x dash y dash, cos theta minus sine theta, sine theta cos theta. तो हम एक्स वन वाई वन की वैल्यू तो लिख चुके हैं, but x one y one की वैल्यू चाहिए नहीं अपने को, किसकी वैल्यू चाहिए, एक्स और वाई की, in terms of x one y one. तो एक्स कितना हो जाएगा और वाई कितना हो जाएगा, माइनस का x dash sine theta plus y dash कितना हो जाएगा, कोस थीटा हो गया। ठीक है ना। तो हमारे पास था x square minus y square equal to a square. इस कर्व पे कोई पॉइंट था, उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट बदल के अब ये हो जाएंगे। और रोटेशन कितना किया, 45 डिग्री एंगल से किया हमने, तो थीटा भी अपने को पता है, थीटा इक्वल टू 45 डिग्री पे एक्स कितना हो जाएगा, x dash plus y dash by, और वाई कितना हो जाएगा, minus x dash plus y dash by root two. ठीक है, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दें इनकी, तो एक्स डैश इसकी ज़रूरत नहीं है अपने को ना, x dash plus y dash upon root two का होल स्क्वायर Minus x dash plus y dash upon root two का square is equal to A square. ठीक, A square minus B square कर दे, A plus B A minus B, तो इन दोनों को जब प्लस करेंगे तो क्या कट जाएगा, क्या कट जाएगा, इन दोनों को प्लस करेंगे तो एक्स डैश कटेगा ना, तो क्या आ जाएगा two y dash upon root two, A plus B कर दिया, ए माइनस बी करेंगे तो क्या आएगा टू बाई रूट टू, ठीक, इक्वल टू ए स्क्वायर। इस दोनों को मिला के ये कट गया, ये टू उधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा x dash y dash is equal to A square by two. ठीक है, एक्स डैश वाई डैश को फिर से एक्स वाई ले सकते हैं अपन, है ना, तो ये बन गया x y is equal to A square by two. A square by two क्या है, पॉजिटिव क्वांटिटी एक, A square by two positive quantity होगी, तो इसको इन जनरल क्या लिखा जाता है, x y equal to C square. ये Hyperbola होता है। Rectangular Hyperbola में भी जब इसके एसिम्प्टोट्स को हम 45 डिग्री से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दें तो एक नया Hyperbola मिलेगा जो होता है x y equal to constant, और कांस्टेंट में भी वो पॉजिटिव क्वांटिटी होगी, इसलिए मैंने सी स्क्वायर लिखा है यहाँ पे। और जो सी स्क्वायर की वैल्यू है वो कहाँ से आती है, ए स्क्वायर बाई टू से आती है। तो अब जो भी चीज़ें हम पढ़ेंगे, parametric form, equation of tangent, equation of chord, equation of normal, वो x y equal to constant मतलब x y equal to C square के लिए डिस्कस करेंगे। समझ गए ये कैसे आया? तो आप इस तरह का Hyperbola देखेंगे तो सही, बट इसको प्रूव कैसे किया जाता है वो मैंने आपको समझा दिया कि ये आता कैसे है। कहाँ पे? अच्छा यहाँ पे ऊपर, अच्छा कोस कोस लिख दिया दोनों, ठीक, हम्म ठीक। तो सबसे पहले बात करें x y equal to C square के लिए, है ना, x y equal to C square एक हमारे पास कौन सा Hyperbola है, Rectangular Hyperbola. ये भी, ये भी क्या है, rectangular hyperbola. X square minus y square equal to A square भी क्या होता है, Rectangular Hyperbola होता है। ये दोनों ही Rectangular Hyperbola है, इसका यूज ज़्यादा किया जाता है, तो इसके बारे में अपन सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। X y equal to C square का डायग्राम किस तरह का बनेगा सबसे पहले तो देखें तो अपन, ये इसका डायग्राम बन गया x y equal to c square का। ठीक है, आ जाओ। इसका सेंटर तो ओरिजिन ही हो जाएगा। ठीक, इसके अलावा इसकी पैरामेट्रिक फॉर्म इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। पैरामेट्रिक फॉर्म मतलब इस पे हमें कोई भी पॉइंट मानना हो तो किस तरह से लेट करेंगे। तो पैरामेट्रिक फॉर्म के लिए एक्स वाई इक्वल टू लिखा हुआ है सी स्क्वायर, है ना। यहाँ पे एक्स बाई सी और इसको सी बाई वाई लिख दूँ तो ये एक तरह से बराबर हो गया और किसी न किसी कांस्टेंट के बराबर होगा तो उसको टी लेट कर लिया अपन ने। इन दोनों को सोल्व करें तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई और वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सी बाई टी। तो ये पैरामेट्रिक फॉर्म होगी इसकी। तो कोई भी पॉइंट होगा वो C T comma C by T type का होगा। Rectangular Hyperbola में लेंगे तो सी क्या है, एनी रियल पैरामीटर। ठीक है, पैरामेट्रिक फॉर्म में यदि हमें कोई भी पॉइंट मानना होगा तो C T comma C by T let करेंगे अपन। ठीक है, तो सी कैसे पता लगेगा, वो तो पता लग गया होगा। एक्स वाई इक्वल टू मान लो अपने को दे रखा है फोर, तो सी की वैल्यू कितनी होगी, टू होगी। ठीक है ना, पैरामेट्रिक फॉर्म होगी। उसके बाद इक्वेशन ऑफ कॉर्ड लिखनी हो अपने को, P T one and Q T two point को ज्वाइन करने वाली। तो पी टी वन के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे यहाँ पे, पी पॉइंट के coordinate C T one comma and Q point के coordinate C by T two. ठीक, equation of P Q y minus y one C by T one is equal to y two minus y one upon x two minus x one, और यहाँ हो जाएगा x minus C T one. Y minus C by T one equals to क्या आ जाएगा यहाँ पे, C T one minus C T two upon T one T two, और इसमें से माइनस कॉमन ले लो तो क्या बन जाएगा, C T one minus C T two, cut गया ये पूरा का पूरा इसके साथ, यहाँ आ जाएगा x minus C T one. ठीक, आगे हो जाएगा y minus c t one is equal to minus का one upon T one T two x minus c T, ये इक्वेशन ऑफ कॉर्ड हो जाएगी। ठीक, अब हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लिखनी हो तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, पहले पॉइंट फॉर्म की बात करें हम, तो पॉइंट फॉर्म में तो लिख सकते हैं हम बहुत इजीली। पहली फॉर्म ले ले हम पॉइंट फॉर्म, तो किसी भी पॉइंट P के अबाउट लिखनी हो एक्स वन वाई वन जो उस Hyperbola पे लाई करता हो, P x one y one point पे, और इक्वेशन Hyperbola की है ये, तो क्या हो जाएगी equation of tangent? Equation of tangent क्या हो जाएगी? X y one plus y x one upon two equal to c square. X y के लिए टी इक्वल टू जीरो लिखना तो टी इक्वल टू जीरो ही है। ठीक, सेकेंड स्लोप फॉर्म में लिखनी हो तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? कंडीशन ऑफ टेंजेंसी निकालनी पड़ेगी, है ना। स्लोप फॉर्म में लिखने के लिए कंडीशन ऑफ टेंजेंसी निकालनी पड़ेगी, तो लाइन ले लेते हैं y equal to m x plus c, c की वन ले लेते हैं ना यहाँ पे, क्योंकि c तो वहाँ पे ऑलरेडी है, and x y equal to c square. ठीक, अब यहाँ पे इन दोनों को सोल्व करें तो x y की जगह क्या रख दे, m x plus c one is equal to c square. ये क्वाड्रेटिक हो जाएगी x के अंदर, एम एक्स स्क्वायर प्लस क्या क्या जाएगा, x c one minus c square equal to zero. इसका d क्या करना है अपने को, जीरो, तो d क्या हो जाएगा, b square minus four a c. तो सी वन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, बीच में क्या आएगा, प्लस का साइन आएगा, ठीक है, तो माइनस का सी वन स्क्वायर आ गया, माइनस का फोर एम सी स्क्वायर। तो यहाँ से एक बात पता लगी कि एम हमेशा क्या होगा, नेगेटिव होगा, है ना। X y equal to c square के लिए पॉजिटिव स्लोप के साथ हम टेंजेंट ड्रॉ ही नहीं कर सकते ना, हमने अभी ग्राफ ड्रॉ किया था इसका, तो यहाँ पे इसके लिए टेंजेंट जो भी होगी वो किस तरह की होगी, नेगेटिव स्लोप के साथ होगी, तो m वहाँ पे ऑटोमेटिकली ही नेगेटिव होगा। तो c कितना हो जाएगा, c one plus minus root minus का फोर एम सी स्क्वायर, ये कंडीशन ऑफ टेंजेंसी हो जाएगी। तो इसके लिए अपने को याद रखने की ज़रूरत नहीं, मैं बस क्विकली रिवाइज करवा रहा हूँ कि हम किस तरह से लिखेंगे, ज़रूरत पड़ गई तो। ठीक है, पैरामेट्रिक फॉर्म में भी लिख सकते हो, पैरामेट्रिक फॉर्म में भी लिख सकते हो। एक्स वन और वाई वन की जगह क्या रख दोगे, वाई वन की जगह क्या रखोगे, सी बाई टी, और एक्स वन की जगह C T divided by two C square. C cut गया क्या, तो आ गया x by t plus y t equal to two C हो जाएगी पैरामेट्रिक फॉर्म के अंदर। इसमें टी से एलसीएम लेके भी आगे सोल्व कर सकते हो। ठीक है, तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको लिखनी आनी चाहिए, इसमें याद रखने की आपको कोई वैसे ज़रूरत नहीं है। बस आपको Rectangular Hyperbola इस फॉर्म में गिवन हो तो पता होना चाहिए कि वो बनेगा किस तरह का, है ना, और यहाँ पे जो कांस्टेंट है उसका क्या मतलब है, है ना। कांस्टेंट से यदि हमें ए स्क्वायर भी निकालना हो तो वो भी निकाल सकते हैं हम, है ना। सी स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर बाई टू होता है।